Hello everyone, welcome to my channel Current Exam Cracker. तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन से ऊपर। तो ये क्या है, 4th Asian Para Games 2023 का आज का टॉपिक है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये स्पोर्ट्स रिलेटेड Current Affairs पे। तो यहाँ पे क्या करने वाले हैं, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा Current Affairs रिलेटेड वो जानेंगे, एंड स्टैटिक जीके मतलब एशियन पैरा गेम्स का जो स्टैटिक जीके क्वेश्चन होता है जो एग्जाम के पूछा जाता है वो भी क्वेश्चन जानेंगे, ठीक है। मतलब सब भी क्वेश्चन जानेंगे जो एग्जाम रिलेटेड क्वेश्चन हो सकता है, एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज का देख लेते हैं क्या है एशियन para games के बारे में जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ओके। तो फर्स्ट क्वेश्चन आज का क्या हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर वन क्या बोला गया, क्वेश्चन नंबर वन है what was the schedule period of the Hangzhou 2022 Asian Para Games. 2022 क्यों? क्योंकि 2018 में हुआ था, चार साल बाद होता है एशियन गेम्स, जो एशियन पैरा गेम्स जो भी हो तो ये होता है चार साल बाद, तो 22 में होने वाला था, तो ये थ्री में 23 में हुआ है, ठीक है। पर जो हो रहा 2022 लिखना होगा एग्जाम में, ठीक है। तो ये कौन से डेट में हुआ है, तो ये हुआ है ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर से ट्वेंटी एट अक्टूबर 2023 में हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, question number two. Question number two बोला गया which addition, कौन सा एडिशन है, which edition of Hangzhou 2022 Asian Para Games 2022 जो हुआ है, तो कब ऑर्गेनाइज हुआ है, तो कौन सा एडिशन है अगर पूछेगा तो इस बार का एडिशन हो जाएगा फोर्थ एडिशन, ठीक है। फोर्थ एशियन जो पैरा गेम्स हुआ है इस बार का, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, question number three, what was the motto of fourth Asian Para Games 2022। तो इस बार का मोटो क्या होगा, तो इस बार का मोटो था हार्ट्स मीट ड्रीम शाइन, ठीक है। ये इस बार का मोटो है, वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में इस पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाए, question number four, what was the official mascot of fourth Asian Para Games. Mascot भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो मैस्कॉट क्या हो जाएगा इस बार का, तो हो जाएगा Fifi, okay. Next question, question number five क्या बोला है, the fourth Asian Para Games 2022 was hosted by which country, ठीक है। तो एशियन गेम्स जिसने होस्ट किया है तो एशियन पैरा गेम्स भी वही होस्ट करता है, ठीक है। तो इस बार एशियन गेम्स किसने होस्ट किया था, तो एशियन गेम्स होस्ट किया था हांगझू चाइना ने, तो पैरा गेम्स भी चाइना ने ही होस्ट किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोला गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स बोला गया how many events have been played in the fourth Asian Para Games 2022, कितने सारे इवेंट्स खेले गए, तो यहाँ पे हो जाएगा 501, ठीक है, 501 इवेंट्स खेले गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोला गया, how many sports have been played in the fourth Asian Games 2022, कितने सारे स्पोर्ट्स खेले गए, तो यहाँ पे हो जाएगा 22 sports have been played, okay.
Next question, question number eight. Question number eight बोला गया who was और were the flag bearer for India in the opening ceremony. जो इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम में पूछा जाता है ओपनिंग सेरेमनी में कौन, क्लोजिंग सेरेमनी में कौन फ्लैग बियरर किया है। तो यहाँ पे कौन हो जाएगा? तो यहाँ पे सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा पारुल परमार जो होगा, एंड उनके साथ हो जाएगा अमित सरोहा, ठीक है। ये दोनों ने फ्लैग बियरर थे हमारे इंडिया के लिए ओपनिंग सेरेमनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोला गया? India has been finish their campaign with how many medals? Very very important question है, ठीक है। कितने सारे मेडल्स के साथ इंडिया ने खत्म किया है? तो यहाँ पे कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो यहाँ पे हो जाएगा 111, ठीक है। इंडिया ने इस बार 100 प्लस किए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री क्रिएट किए इंडिया ने, ठीक है। दोनों टाइम एशियन गेम्स में भी एंड Asian Para Games में भी फर्स्ट टाइम 100 प्लस मेडल्स जीते हैं इंडिया ने, ठीक है। तो यहाँ पे जो 111 मेडल्स जीते हैं इंडिया ने, तो इसमें से इंपॉर्टेंट क्या होगा जानना होगा कितने सारे गोल्ड, सिल्वर एंड ब्रोंज भी है, ठीक है। तो यहाँ पे 29 क्या मिला है? गोल्ड मिला है इंडिया को। सिल्वर कितना मिला है? 31 सिल्वर मिला है इंडिया को एंड 51 ब्रोंज मिला है इंडिया को, ठीक है। तो टोटल 111 मेडल्स इंडिया को मिले हैं इस बार। चलिए next question, question number 10, India has been finished at which position in the fourth Asian Para Games 2022? कौन से पोजीशन में खत्म किया इंडिया ने? तो इस बार फिफ्थ पोजीशन पे खत्म किया है, ठीक है। लास्ट टाइम क्या था? लास्ट टाइम जो 2018 में हुआ था, जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ था, उसमें इंडिया का स्थान था नाइन्थ पोजीशन पे, okay. Next question, question number 11 क्या होगा? How many countries were participated in the fourth Asian Games para para games 2022? इसमें 44 जो कंट्री ने पार्टिसिपेट किए थे इसमें, okay. Next question, what was the official emblem of the Hangzhou 2022 Asian Para Games? Very very important है ये, ठीक है। तो एम्बलेम क्या हो जाएगा? तो एम्बलेम हो जाएगा एवर फॉरवर्ड, ओके। तो इस बार का यही एम्बलेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 क्या बोला गया? In which sports event did India won the most gold medals in the fourth Asian Para Games 2020? सबसे ज्यादा कौन से इवेंट में इंडिया को गोल्ड मिला? तो ये मिला है एथलेटिक्स में, ठीक है। एथलेटिक्स में ज्यादा से ज्यादा मेडल भी मिले एंड गोल्ड भी मिला है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर क्वेश्चन क्या बोला? How many athletes have been participated the fourth Asian Para Games? कितने सारे एथलीट्स पार्टिसिपेट किए थे इसमें? तो ये हो जाएगा 1300, ठीक है। थर्टी वन, थर्टी वन हंड्रेड जो पार्टिसिपेट किए थे। इसमें से इंडिया ने क्या किया था? इंडिया ने 303, ठीक है, 303 जो एथलीट्स जो भेजे थे उसमें से 191 मेन एंड 112 वोमेन उसमें से थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाए, question number 15, which country has hold the first position in the fourth Asian para games 2022? कौन से कंट्री ने फर्स्ट पोजीशन मिला है? तो ये हो जाएगा चाइना ने फर्स्ट पोजीशन पे, ठीक है। उन, उन कितने मेडल उनमें 521 मेडल्स उनको मिले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 क्या बोला गया, which country has been ranked the second position, ठीक है, ranked second in the fourth Asian के पैरा गेम्स। तो सेकंड पोजीशन में कौन से कंट्री आया है? तो सेकंड में आया है इस बार ईरान। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, question number 17, which country has been ranked third in the fourth Asian para game? तो थर्ड रैंक पे कौन आया है? तो थर्ड रैंक पे आया है Japan. Okay, next question, question number 18 क्या बोला गया, क्वेश्चन नंबर 18 हो जाएगा, who has won the gold medal in the men's high jump T47 event, ठीक है। तो T47 जो हाई जंप इवेंट में किसको गोल्ड मिला है? तो ये हो जाएगा निशद कुमार, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो जो क्वेश्चन अभी दे रहे हैं इसको जरूर याद रखना, एग्जाम में बहुत पूछे जा सकते हैं ये सब क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हो question number 19, Mariyappan Thangavelu has won silver medal. तो मरियप्पन थंगावेलु को कौन सा मेडल मिला ये भी पूछ सकता है, तो ये सिल्वर मेडल उनको मिला है। किसमें मिला है? Men's high jump T sixty three में उनको मिला है। कौन से खेल से जुड़ा है? तो ये हो जाएगा हाई जंप से। एंड कौन सा स्टेट पूछेगा तो हो जाएगा तमिलनाडु स्टेट से जुड़ा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोला गया, Avani Lekhara has won the gold medal in the 10 metre air rifle shooting event belongs to which state? कौन से स्टेट के साथ संबंधित है उनका? तो हो जाएगा राजस्थान के साथ, ठीक है। जिनका जिनका भी नाम यहाँ पे दे रहे हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 21 क्या बोला है, who has won the gold medal in the men's high jump T sixty three event? तो किसको मिला? तो ये मिला है शैलेश कुमार को मिला है, ठीक है। शैलेश कुमार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही चर्चे में, बहुत ही बहुत ही सोशल नेटवर्क में बहुत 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 वायरल हुआ ये, ठीक है। तो कौन है ये? तो ये हो जाएगा Sheetal Devi has become the first armless woman to win the two gold medals in the Asian Para Games belongs to which sports? कौन से खेल के साथ? तो हो जाएगा आर्चरी के साथ, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में 200% पूछेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोला गया, who has won the gold medal in the men's discus throw F54, F55 and 56 event? तो कौन हो जाएगा यहाँ पे? गोल्ड किसको मिला है? तो गोल्ड मिला है नीरज यादव को गोल्ड मिला है, ठीक है। सिल्वर किसको मिला है? सिल्वर मिला है योगेश कठुनिया को, ठीक है, सिल्वर मिला है उनको, ठीक है, सिल्वर मिला है उनको। एंड ब्रोंज किसको मिला है? तो मुथु राजा को ब्रोंज मिला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर क्या क्वेश्चन बोला है, Manish Narwal has won the gold medal, कौन सा मेडल उनको मिला है, ठीक है, has which medal in the men's 10 metre air pistol shooting event. तो उनको क्या मिला है मनीष नारवाल को? मनीष नारवाल को मिला है ब्रोंज मेडल, ठीक है, ब्रोंज मिला है उनको। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 क्या बोला यहाँ पे? क्वेश्चन नंबर 25 हो जाएगा Bhavina Patel has won the bronze medal in which sport event. तो भवीना पटेल कौन से खेल के साथ है? तो हो जाएगा टेबल टेनिस के साथ है, उनको ब्रोंज मेडल इस बार मिला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सचिन सरजेराव, सचिन सरजेराव खिलारी has won the which medal, कौन से मेडल को मिला है in the main shot put F forty six event. तो यहाँ पे कौन सा मेडल हो जाएगा, उनको गोल्ड मेडल मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है यहाँ पे, Solairaj Dharmraj has won which medal in the men's long jump T sixty four event. तो उनको क्या मिला है, उनको भी मिला है गोल्ड मेडल, ठीक है। ये जिनका जिनका भी नाम दे रहे हैं इनका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, Pramod Bhagat has won the gold medal in which sport event. तो कौन से स्पोर्ट इवेंट में उनको गोल्ड मिला है, तो मिला है बैडमिंटन में, ठीक है। बैडमिंटन में उनको गोल्ड मिला है एंड ऑल्सो मिक्स्ड में उनको क्या मिला है, ब्रोंज भी मिला है, ठीक है। मिक्स्ड डबल में उनको ब्रोंज मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाए, question number 29, in which year was the first Asian Games, Asian Para Games held. तो एशियन पैरा गेम्स फर्स्ट कौन से ईयर में हुआ है, 2010 में, ठीक है। 2010 में first Asian para games held हुआ था। ओके, चलिए next question 30 number question, the first Asian Para Games 2010 was hosted by which country. कौन से कंट्री ने होस्ट किया था 2010 में जो हुआ था, तो वो होस्ट किया था चाइना ने, ठीक है। चाइना ने दो बार इसने होस्ट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया, Nitish Kumar has won the 3 medals, ठीक है, जिनमें से गोल्ड उनको इंडिविजुअल मिला था, सिल्वर मिला था जो सिल्वर मिक्स्ड में मिला था एंड ब्रोंज भी मिक्स्ड में ही मिला था, ठीक है। तो ये एंड तीनों मेडल उनको मिले थे and in which sport event, कौन से खेल के साथ, तो ये हो जाएगा बैडमिंटन में उनको मिला था। Next question, question number 32, Krishna Nagar has won 2 medals, ठीक है, दो मेडल उनको मिला है silver and bronze in which sport event. कौन से स्पोर्ट्स के साथ कृष्णा नागर, तो यहाँ पे वो हो जाएगा बैडमिंटन से कनेक्टेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 33 नंबर क्या बोला है, Tek Chand has won which medal in the men's javelin throw event, जो एफ फिफ्टी फाइव इवेंट, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, उनको कौन सा मेडल मिला है, तो उनको मिला है ब्रोंज मेडल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 34 नंबर क्या बोला है? Satish Irani Darpan has won two gold medal in which sports event? कौन से स्पोर्ट में सतीश ईरानी दर्पण को दो गोल्ड मेडल मिला है? तो यहाँ पे हो जाएगा चेस में उनको दो गोल्ड मेडल मिला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है? Sumit Antil, very very important, Sumit Antil. Okay, exam point of view से ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो Sumit Antil has won gold medal in the men's javelin throw F sixty four event with record throw, ठीक है, ऑफ हाउ मच डिस्टेंस, कितने डिस्टेंस? तो यहाँ पे हो जाएगा 73.29 मीटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 क्या बोला गया? Which country was hosted the third Asian Para Games 2020 2018, ठीक है, 2018 में जो लास्ट पैरा गेम्स हुआ था, मतलब जो थर्ड एडिशन था, वो कौन से कंट्री ने किया था? तो वो इंडोनेशिया जकार्ता ने होस्ट किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाए? Question number 37, which country will host the fifth Asian Para Games 2026, मतलब चार साल के बाद होस्ट होता है, ठीक है। तो ऐसे ही तो जो 2022 में होने वाला तो वो 23 में हुआ है, तो 26 में नेक्स्ट होने वाला जो फिफ्थ एडिशन है वो कहाँ पे होने वाला है? जहाँ पे एशियन गेम्स होगा तो वो जापान में होने वाला, तो ये जापान में ही होगा। जापान के कौन से जगह पे? जापान के एची नगोया पे होने वाला है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये 37 जो क्वेश्चन थी, इस क्वेश्चन को जरूर आप लोग देखिएगा, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। नहीं इसके बाद एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ना जा सकता है, ठीक है। यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है एशियन पैरा गेम्स का, तो यही पूरा एशियन पैरा गेम्स का डिटेल्स दे दिए, ये इंपॉर्टेंट होगा। अपकमिंग जो जो एग्जाम आने वाला है Asian Games and Asian Para Games, इससे क्वेश्चन जरूर बनेगा, ठीक है। तो चलिए, अगर अच्छा लगा तो सेशन को लाइक लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना एंड ऑन क्या करना, एंड नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर लाए जो आपके लिए हेल्पफुल हो सके वो भी कमेंट में जरूर बताना, ठीक है। तो चलिए आज के लिए रखते हैं, टाटा बाय बाय।